दिल्ली शराब घोटाले में मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी राहत देते हुए आम आदमी पार्टी के सांसद sanjay singh को जमानत दे दी है। सुप्रीम कोर्ट फैसले के बाद उन्हें आज तिहाड़ जेल से रिहा कर दिया जाएगा। निचली अदालत ने उन्हें सशर्त जमानत दे दी है। sanjay singh को कोर्ट ने दो लाख रुपए के निजी मुचलके पर यह राहत दी है। कोर्ट की ओर से जमानत की कुछ शर्तें रखी गई हैं। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने बेल के लिए निचली अदालत का रुख करने को कहा था। शर्तों में केस को लेकर कोई टिप्पणी न करना, कहीं जाते वक्त लोकेशन शेयर करना, मीडिया से केस के बारे में कोई बात नहीं करना, बिना इजाजत दिल्ली एनसीआर छोड़कर और देश छोड़कर न जाना शामिल है। आप सांसद sanjay singh के वकील ऋषिकेश कुमार ने बताया कि ट्रायल कोर्ट ने बेल की शर्तों में दो लाख रुपए की सिक्योरिटी मनी निर्धारित की। कोर्ट ने उन्हें पासपोर्ट जमा करने के लिए कहा है और उन्हें देश छोड़कर जाने की अनुमति नहीं है। वकील ने बताया कि कोर्ट ने कहा है कि वह इस केस में अपनी भूमिका के बारे में किसी से बात नहीं करेंगे। कोर्ट ने यह भी कहा कि अगर वह दिल्ली से कहीं बाहर जाते हैं तो आईओ जांच अधिकारी को इसकी पूरी जानकारी दे के जाएंगे। यहां से अभी रिलीज ऑर्डर बनकर तिहाड़ जेल जाएगा और आज दोपहर बाद वे जेल से बाहर आ जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद दिल्ली की ट्रायल कोर्ट ने sanjay singh को शर्तों के साथ जमानत दी है। आइए जानते हैं वो शर्तें क्या हैं। कहीं भी जाते वक्त अपने मोबाइल फोन की लोकेशन ऑन रखनी होगी, देश छोड़कर नहीं जा सकते, पासपोर्ट जमा करना होगा। दिल्ली शराब घोटाले मामले में किसी भी तरह की टिप्पणी करने पर रोक, सबूतों के साथ किसी भी तरह की छेड़छाड़ नहीं कर सकते, दिल्ली एनसीआर बिना इजाजत छोड़कर नहीं जा सकते। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के नेता और मंत्री गोपाल राय ने देश भर की जनता का आह्वान करते हुए सात अप्रैल को सामूहिक उपवास रखने के लिए कहा है। गोपाल राय ने बताया कि दिल्ली के जंतर मंतर पर भी आम आदमी पार्टी के सभी नेता, पदाधिकारी और कार्यकर्ता सात अप्रैल को ग्यारह बजे से सामूहिक उपवास रखेंगे और प्रार्थना करेंगे। उन्होंने कहा है कि पूरे देश में जो जहां है वो वहीं से सामूहिक उपवास रखकर प्रार्थना कर सकता है और इस मुहिम में शामिल हो सकता है। गोपाल राय ने कहा कि जिस तरीके से गलत आरोप लगाकर sanjay singh को छह महीने तक जेल में रखा गया, ठीक उसी तरीके से दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के अन्य नेताओं को भी जेल में रखा गया है। उन्होंने बताया कि फर्जी शराब घोटाले के जरिए आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल को खत्म करने का षड्यंत्र रचा गया है। उन्होंने बताया कि इस षड्यंत्र का खुलासा मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट में हुआ है। यह भारतीय जनता पार्टी की सबसे बड़ी हार है। उन्होंने कहा कि sanjay singh को छह महीने तक जेल में रखा गया, लेकिन सबूत के नाम पर कुछ भी नहीं मिला। आज गांव की गली-गली से लेकर पूरे देश दुनिया में इसी बात की चर्चा है कि जिस मुख्यमंत्री ने सबसे ज्यादा लोगों की भलाई के लिए काम किया, उसे उठाकर जेल में डाल दिया गया।